Welcome to Pure Cooking. इस वीडियो में मैं Mutton Mughali Handi की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। देख सकते हैं आप ये कितनी मज़ेदार है। मटन मुगलई बहुत ही मज़ेदार डिश होती है और इसको मिट्टी की हांडी में बनाएं तो और भी मज़ेदार बनती है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने 500 ग्राम मटन ले लिया है। इसमें 1 tablespoon ginger garlic paste add करेंगे, Raw Papaya paste add करेंगे, 1 टीस्पून नमक ऐड करेंगे। क्योंकि हम इसको हांडी में बना रहे हैं तो Raw Papaya paste ज़रूर डालें ताकि मटन अच्छे से गल जाए। हाफ टी स्पून Turmeric powder और 2 teaspoon red chilli powder add करेंगे। सारे मसाले डाल के हम गोश्त को मैरिनेट करके रखेंगे एक घंटे के लिए। 1 टीस्पून Dhaniya powd और 1 टीस्पून भुने हुए ज़ीरे का पाउडर ऐड करेंगे और 1 teaspoon mutton masala powder. Mutton masala powder की रेसिपी मेरे चैनल पे अपलोडेड है, मैं लिंक शेयर कर दूंगी तो आप वहां से देख सकते हैं। अब सारे मसाले लगा देंगे और एक घंटे के लिए हम इसको कम से कम मैरिनेट करके रखेंगे, क्योंकि ये हांडी में पकेगा तो मटन का टेंडर होना ज़रूरी है। जब तक मटन टेंडर होता है हम यहाँ पे मसाला पीस लेंगे। तो दो प्याज को, बड़े प्याज को मैंने फ्राई कर लिया है। 50 ग्राम kaju और 50 ग्राम khuskhus लेके मैंने ग्राइंडर के जार में डाल दिया है, भून लिया है khuskhus और kaju को थोड़ा सा। और एक बड़े साइज़ का टमाटर है, अगर आप छोटे हैं आपके टमाटर तो दो डालें। और ये सारा मसाला हम डाल के एक पेस्ट सा बना लेंगे। पानी नहीं डालना है इसमें क्योंकि हमें बहुत कम पानी डालना है मटन में। तो देखिए जो हमने मसाला पेस्ट बनाया है वो भी हम इसी में डाल देंगे ताकि जो सारे मसाले हैं उसका फ्लेवर मटन में अच्छे से आ जाए। अब बिल्कुल 2 टेबल स्पून पानी में मैंने ग्राइंडर के जार को रिंस करके ऐड कर दिया और 200 ग्राम मैंने दही को अच्छे से फेंट के ऐड कर दिया है। टोटल मैंने इसमें एक कप पानी डाला है, दही के बर्तन को भी रिंस करके ऐड कर दिया है। अब हम इसको रख देंगे एक घंटे के लिए मैरिनेट करके। अब एक घंटा हो गया है, मटन अच्छे से मैरिनेट हो गया है, तो अब हम इसको पकाना शुरू करेंगे। तो मिट्टी की हांडी में मैंने एक कप ऑयल गरम किया है। इसमें 2 इलायची, 2 लौंग, हाफ टी स्पून काली मिर्ची पाउडर, काली मिर्ची साबित, हाफ टी स्पून ज़ीरा, शाहजीरा और 1 इंच की सिनेमन स्टिक और 5-6 हरी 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 मिर्ची है। और थोड़ा सा ही इसे क्रैकल करेंगे और जो मटन पीसेस है वो ऐड करेंगे। अगर आपके पास में मिट्टी की हांडी नहीं है तो आप मामूली बर्तन में भी जो स्टील वगैरह का या नॉन स्टिक का पॉट हो उसमें बना सकते हैं। बस आपको सील करके इसको पकाना है क्योंकि इस मेथड में हमने मटन को सारा मैरिनेट करना है। और अब हम इसको हांडी में डाल के थोड़ा सा पानी डाल दिया है मैंने बर्तन को रिंस करके ताकि मटन जो है वो जले नहीं। अब हमें इसे हांडी में डाल के लो फ्लेम पर ही कुक करना है सारा टाइम। तो जैसे मैंने कहा अगर आप नॉन स्टिक में बना रहे हैं किसी में भी तो लिड लगा दें और बिल्कुल लो फ्लेम से इसको 30 से 40 मिनट तक पकाना है। ये स्लो कुकिंग में ही पकेगा मटन और बहुत ही मज़ेदार बनेगा। तो देखिए जो मिट्टी की हांडी है उस पर मैंने लिड लगा दिया है और अब हम इसको सील कर देंगे। जो रोटी का आटा है उसकी मदद से मैंने इसको सील कर दिया है ताकि सारे जूसेस जो है मटन के उसी में रहे और जो सारा अरोमा है सारे spices का वो मटन में ही जाइए जाए। 30 मिनट के बाद में मैं इसको खोल कर देख रही हूँ।
क्योंकि आटा पक गया है तो सील हो गया है, तो इसे मैं इस नाइफ़ की मदद से लूज़ करके खोल कर देख रही हूँ। देखिए कितना मज़ेदार मटन बनकर तैयार हुआ है और ऑयल भी ऊपर आ गया है। देख सकते हैं आप, सारे मसाले भी भुन गए हैं और मटन भी टेंडर हो गया है। तो अब हम इसमें कोथमीर कटा हुआ यानी कि coriander leaves half bunch cut करके ऐड करेंगे, बिल्कुल बारीक कटे हुए। और गरम मसाला पाउडर है, क्वार्टर टी स्पून गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे और सर्व कर देंगे ये टेस्टी mutton handi Mughlai mutton Mughlai handi को। इसको मैंने Baghare chawal के साथ में सर्व किया था। Baghare chawal की रेसिपी मेरे चैनल पे अपलोडेड है, लिंक शेयर कर दूंगी तो आप देख लें, या फिर आप इसको रोटी, naan, Paratha के साथ में भी सर्व कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है। या ज़ीरा राइस, kaju राइस के भी के साथ में भी बहुत अच्छा लगेगा। देखिए कितना मज़ेदार बना है। अभी ये बहुत गर्म है क्योंकि mitti ki handi बहुत गर्म हो गई थी तो आपको लूज़ लग रहा है, लेकिन थोड़ा सा ये ठंडा होगा तो गाढ़ा हो जाएगा। तो टेस्टी mutton Mughlai handi तैयार है। देख सकते हैं आप कितना मज़ेदार बना है और बिल्कुल कम एफर्ट से बहुत ही आसानी से बना है। तो ज़रूर ट्राई कीजिए मेरी ये mutton Mughlai handi की रेसिपी। रेसिपी अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़रूर एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए Pure Cooking चैनल को ऐसे ही यूज़फुल वीडियोस के लिए। देखिए यहाँ पर मैं आपको बता रही हूँ कि मटन कितना अच्छे से टेंडर हुआ है, बहुत ही अच्छे से गला है। तो Raw Papaya paste ज़रूर ऐड करें। और देखिए थोड़ा सा ठंडा होने के बाद में ये गाढ़ा भी हो जाएगा क्योंकि इसमें जो सारे मसाले हैं वो इसको खुद ब खुद गाढ़ा कर देंगे। देखिए लुक में भी कितना ज़बरदस्त आया है। तो लाइक ज़रूर करें वीडियो को।